साथियो, जब मन में लोगों की सेवा का भाव हो, परिवर्तन लाने की इच्छा शक्ती हो, तो बड़े से बड़े लक्ष को पाना संभव होता है। सूरत से भावनगर आने जाने वाली गाड़ियों की क्या स्थिती होती थी, ये आप लोग अच्छी तरह जानते हैं। गंटों का सफर, सडक हाथ से, पैट्रोल डीजल का खर्चा, कितनी सारी मुष्टिले थी, अब जीवन पर संकट भी कम हुआ, किराए भाड़े का पैसा और समय भी बच रहा है। तमाम अब अर्चनों के बावजुद हमने गोगा दहेच फेरी शुरू करके दिखाई, इस सपने को पूरा किया। गोगा हजिरा, रोरो फेरी सर्विस से, सवराष्ट और सुरत की दुरी लगबग 400 किलोमेटर से घट करके, 100 किलोमेटर से भी कम हो गई। बहुती कम समय में इस सेवा से लगबग 300,000 यात्री सफर कर चुके हैं। 80,000 से अधिक गाड़ियों को यहां से वहां पहुंचाया गया है। और इसी साल अब तक 40,000,000 लीटर से अधिक पैट्रोल डीजल की बचत हुई हैं। मतलब उतने पैसे आप लोगों की जेब में बचे हैं। आज से तो इस रूट पर बड़े जहांजों के लिए भी रास्ता साफ हुआ है। साथियों आप समझ सकते हैं यह कितनी बड़ी सेवा इस छेत्र के सामाने जनों, किसानों और व्यापारियों की हुई है। लेकिन इतना सब कुछ बिना किसी शोर सराबे के बड़े बड़े विग्यापन के पीछे पैसे बरबाद के बिना यह सारे काम हो रहे हैं साथियों। क्योंकि हमारी प्रेड़ा और लक्ष कभी भी सत्ता सुख नहीं रहा हैं। हम तो हमेशा सत्ता को सेवा का माध्यम मानते हैं यह हमारा सेवा का यग्या चल रहा है। इसी सेवा भाव के कारण ही इतना प्यार इतना आशिरवार निरंतर बढ़ता ही चला जा रहा है।